हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आज 9 मार्च 2024 है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। Bitcoin की प्राइस अपनी बुलंद तरीन सतह यानी कि सत्तर हज़ार डॉलर को टच कर चुकी हैं। इससे पहले का हाई नवंबर 2021 में लगा था जो कि sixty nine thousand USD dollar था। Bitcoin में ऐसा क्या चीज़ है कि Bitcoin गोल्ड से भी महंगा है? आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ 9 मार्च 2024 को, एक गोल्ड जो हमारी गोल्ड इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस चलती है उसकी प्राइस 2200 डॉलर को टच की है। यस my dear friend, ये हिस्ट्री की बुलंद तरीन सतह है गोल्ड में जो कि 2200 यूएसडी डॉलर का गोल्ड हुआ है। इससे पहले गोल्ड का हाई 2070 था, इससे ऊपर नहीं था, ठीक है। लेकिन Bitcoin और गोल्ड दोनों ही इस टाइम ज़बरदस्त बुल प्रेशर में हैं, दोनों ही बहुत तेज़ी से अपने न्यू हाइज बना रहे हैं और हम जिस दौर में जी रहे हैं नई हिस्ट्रीज बन रही हैं और नई हिस्ट्रीज के मुताबिक सत्तर हज़ार दो सौ का एक BTC हो चुका है। अब Bitcoin में ऐसा क्या चीज़ है कि Bitcoin की प्राइसेस इतनी ज़्यादा बढ़ गई हैं और आने वाले दिन में दिनों में BTC की प्राइस क्या होने वाली है, ये जानना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी इसलिए भी है क्योंकि BTC का इसी साल 2024 में Halving भी है। आज की इस वीडियो में हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे BTC halving क्या चीज़ है और BTC halving का काउंटडाउन चल रहा है जो कि एस्टिमेटेड 17 से लेके 25 अप्रैल के दरमियान होगा। सो, मेरा कंसर्न ये है कि आज की इस वीडियो में आपको बताया जाए कि BTC की टेक्नोलॉजी क्या चीज़ है और BTC के प्रोटोकॉल क्या चीज़ है और ये किस तरीके से वर्क करती है और ये क्या सेफ है हमारे लिए या नहीं, क्या फ्यूचर में इसके अंदर इसका कोई एतमाद है या नहीं, क्या हम इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या नहीं, अगर कर सकते हैं तो कितनी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए जो कि हमारे BTC की ट्रेडिंग का आगाज़ करने के लिए काफ़ी हो। इसके साथ साथ इस वीडियो में मैं आपको थोड़ी सी हिस्ट्री भी बताऊंगा। हमारे साथ मौजूद होंगे प्रोफेसर इरफान फानी साहब, उनसे हम पूछेंगे कि BTC क्या है, कब ईजाद हुआ, इसकी हिस्ट्री क्या है और कैसे काम करती है। और मैं आपको BTC के टेक्निकल एनालिसिस बताऊंगा कि BTC के आने वाले दिनों में प्राइसेस क्या हो सकती हैं, यानी कि अप्रैल 2024 में जो BTC का Halving है उसके अंदर इसकी प्राइसेस कितनी मैक्सिमम जा सकती हैं, क्योंकि 2021 के अंदर जो BTC का Halving हुआ उसमें तो 69,000 डॉलर की प्राइसेस का हाई लगा था। अभी इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, जब 2021 में लोगों ने BTC के अंदर इन्वेस्टमेंट किया था और उसके अंदर जो एक डंप आया था, एक बेरिश ट्रेंड आया था 4 साल के साइकिल में, आज मार्केट उसी लेवल में या उनसे अच्छे लेवल पे खड़ी है। तब जिसने दस हज़ार डॉलर इन्वेस्ट किया था आज उसके 10 से ग्यारह हज़ार डॉलर ही उसके अकाउंट में पड़े हुए हैं। क्या आने वाले दिनों में ये डबल होंगे या अपनी इन्वेस्टमेंट जल्द अज जल्द विड्रॉ कर लेनी चाहिए? और अगर आप नए बंदे हैं तो क्या आपको BTC में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं? रात को मैं एक महफिल में गया, एक चैरिटी डिनर में गया हुआ था, तो वापसी पे मेरा दोस्त मुझसे पूछता है कि एक बंदों के पास करोड़ों रुपया, क्या उसको BTC में अभी जंप इन करना चाहिए या नहीं? तो इन सारी बातों का जवाब आज की इस वीडियो में मिलेगा। तो मैं अपना टेक्निकल एनालिसिस करूंगा और प्रोफेसर इरफान फानी साहब आपको हिस्ट्री बताएंगे। सो देर किस बात की, स्टार्ट करते हैं आज के इंफॉर्मेशन से भरपूर BTC के ईयरली एनालिसिस। जी हाँ my dear friend, my name is Raheel Nawaz and you are watching Forexustaad.com.
नवंबर 2012 bitcoin BTC की प्राइसेस 12 डॉलर 22 सेंट थी, जो एग्जैक्टली 368 डेज के बाद 1100 डॉलर तक पहुंच गई। कीमतों में 9000 फीसद तक का इजाफा। जुलाई 2016 Bitcoin की कीमत छह सौ सत्तावन डॉलर सत्तावन सेंट थी, जो एग्जैक्टली 525 दिन के बाद 19,800 डॉलर तक पहुंच गई। कीमतों में 3000 फीसद तक का इजाफा। 2020 bitcoin prices 16,000 डॉलर से 37,000 डॉलर तक पहुंच गई। BTC की कीमत में 1000 फीसद तक का इजाफा। 2024 bitcoin प्राइसेस 70,000 डॉलर के ऑल टाइम हाई लेवल को अचीव करने की तरफ गामजन। क्या आने वाले दिनों में BTC प्राइसेस एक लाख डॉलर, दो लाख डॉलर या तीन लाख डॉलर के हिस्टोरिकल लेवल को अचीव कर सकती हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। 2008 दुनिया को सबसे बड़े फाइनेंशियल रिसेशन का सामना था। डॉट कॉम बबल के ब्रस्ट होने के बाद फाइनेंशियल क्राइसिस ने दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया। Japan, China, Germany, United Kingdom, Hindustan, Pakistan, United State of America के ग्रेट रिसेशन की जद में आ गए। दुनिया का फाइनेंशियल सिस्टम मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के 22 बैंक और दुनिया के 149 बैंक्स डिफॉल्ट हो गए। रिसेशन के साथ साथ दुनिया को इन्फ्लेशन ने अपनी गिरफ्त में ले लिया। धड़ाधड़ नोट छपने लगे और कॉस्ट ऑफ लिविंग लोगों की पहुंच से बाहर हो गई। पैसे की तलब और रसद के इम्बैलेंस को बैलेंस करने के लिए दुनिया ने एक नए सिस्टम का आगाज किया, जिसे लोग blockchain के नाम से जानते हैं। 2008 के फाइनेंशियल बबल को मैनेज करने के लिए Satoshi Nakamoto ने Bitcoin यानी BTC का आगाज किया, जिसको 3 जनवरी 2009 में इंप्लीमेंट किया गया। Satoshi Nakamoto ने एक्सेस प्रिंटिंग ऑफ नोट्स और demand and supply of money को मैनेज करने के लिए Bitcoin यानी BTC प्रोटोकॉल जारी किए। Bitcoin blockchain technology 21 million blocks पर मुश्तमिल है। इब्तदाई तौर पर एक ब्लॉक को माइन करने के 50 BTC रिवार्ड्स अवार्ड किए जाते। Satoshi Nakamoto के मुताबिक हर दो लाख दस हजार BTC ब्लॉक्स को माइन करने के बाद BTC रिवार्ड्स को हाफ कर दिया जाएगा, जो 2012 में 50 से 25, 2016 में 25 से 12.5, 2020 में 12.5 से 6.25 और 2024 में 6.25 से तीन इशारिया एक दो पाँच हो जाएंगे। दो लाख दस हजार BTC ब्लॉक्स को माइन करने के लिए अप्रॉक्सीमेटली चार साल का वक्त दरकार होगा, लेकिन ये जरूरी नहीं। जूं ही दो लाख दस हजार BTC ब्लॉक्स माइन हो जाएंगे, BTC रिवार्ड कट कर दिया जाएगा। 50 BTC unit reward 32 time cut होने के बाद जीरो पॉइंट तक पहुंचेंगे और जीरो लेवल तक पहुंचने के लिए Bitcoin को सन 2140 तक का इंतजार करना पड़ेगा। 2012 में BTC ब्लॉक दो लाख दस हजार माइन हुए। 2016 में चार लाख बीस हजार BTC ब्लॉक माइन हुए। दो लाख बीस में छह लाख तीस हजार BTC ब्लॉक माइन हुए। और blockchain क्लॉक के मुताबिक जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, चार लाख BTC ब्लॉक माइन हो चुके हैं। 2024 अप्रैल के लास्ट या मई के पहले हफ्ते में चार लाख अस्सी हजार BTC ब्लॉक्स माइन हो जाएंगे और इसके फौरन बाद BTC रिवार्ड को 3.125 तक कट कर दिया जाएगा। Satoshi Nakamoto के इस BTC प्रोटोकॉल कॉन्सेप्ट को BTC halving कहते हैं। BTC चार्ट के मुताबिक Bitcoin प्राइसेस 2012 में बारह इशारिया दो दो डॉलर थी। दो लाख दस हजार BTC ब्लॉक्स मुकम्मल होने के बाद BTC रिवार्ड को 50 से 25 कर दिया गया। 2013 जनवरी फरवरी से BTC चार्ट में बुलिश ट्रेंड नजर आना शुरू हुआ और BTC halving के एग्जैक्ट 368 डेज के बाद BTC प्राइसेस ने अपना ऑल टाइम हाई 1100 डॉलर अचीव किया, यानी कीमतों में 9000 फीसद तक का इजाफा। और फिर BTC की प्राइसेस ने 6 माह तक बेरिश ट्रेंड फॉलो किया, जिससे इनिशियली BTC मूवमेंट में हाई वॉलेटिलिटी नोट की गई। 2016 BTC चार्ट के मुताबिक जुलाई में BTC की प्राइसेस छह सौ सत्तावन इशारिया सत्तावन डॉलर थी। दो लाख दस हजार BTC ब्लॉक्स को माइन करने के फौरन बाद BTC रिवार्ड्स को 25 से 12.5 कर दिया गया, जिससे जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर कोई खातरख्वाह मूवमेंट नजर नहीं आई। लेकिन 2016 जनवरी, फरवरी और मार्च में बुलिश ट्रेंड नजर आना शुरू हुआ।
BTC halving के 525 दिन के बाद BTC प्राइसेस ने अपना ऑल टाइम हाई 19,800 डॉलर तक का लेवल अचीव किया। ऑल टाइम हाई लेवल को अचीव करने के बाद BTC प्राइसेस बेयरिश ट्रेंड की तरफ गामजन हुई। साल 2020 चार साल में दो लाख दस हजार मजीद BTC ब्लॉक्स को माइन किया गया, जिसके बाद ऑटोमेटिकली BTC रिवार्ड्स 6.25 तक कट हुए। और BTC चार्ट के मुताबिक BTC प्राइसेस ने 6 महीने के बाद बुलिश ट्रेंड को फॉलो किया और 37,000 डॉलर के हाई लेवल को अचीव किया। आने वाले चंद दिनों में BTC यानी Bitcoin दो लाख दस हजार मजीद BTC ब्लॉक को माइन कर लेगा। एक्सपर्ट, एनालिस्ट एंड इन्वेस्टर 2024 को BTC का साल मानते हैं। आप आने वाले दिनों में BTC की प्राइसेस को कहां तक फोरसी कर रहे हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। पिछले एक साल के दौरान Bitcoin यानी BTC प्राइसेस ने 19,700 डॉलर का लो लगाया और उनहत्तर हजार उनहत्तर डॉलर का हाई लेवल अचीव किया। कीमतों में 183.83% तक तब्दीली। 2018 ARK asset management company and BlackRock ने BTC स्पॉट ETF को रेगुलराइज करने की दरखास्त दायर की। Security and Exchange Commission of United State of America के प्रेसिडेंट जे क्लिंटन ने 3-2 के वोट के साथ एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। आर्क एसेट मैनेजमेंट कंपनी ने रीविजिट की अपील की और 3 जनवरी 2024 को ETC स्पॉट ETF मंजूर कर लिए गए। मंजूरी से पहले Security and Exchange Commission of United State of America के प्रेसिडेंट जे गेंसलर ने कहा, स्पॉट ETF के मामले में हमें बहुत एहतियात से काम लेना होगा। गैरी गेंसलर का कहना था, इंडिविजुअल इन्वेस्टर और एसेट मैनेजमेंट कंपनीज को Bitcoin volatility and price ups and downs को मद्देनजर रख के अपने एसेट्स को मैनेज करना होगा ताकि बड़े नुकसान से बचा जा सके। स्पॉट ETF की मंजूरी के बाद Bitcoin प्राइसेस ने 37,000 लेवल को क्रॉस किया। 50,000 डॉलर के मैजिकल फिगर को अबूर करते हुए 60,000 डॉलर के लेवल को भी अबूर किया और अब 70,000 डॉलर लेवल को अचीव करने की तरफ गामजन है। अगर आप स्पॉट ETF के मुतल्लिक डिटेल मालूमात चाहते हैं तो ForexUstaad.com की स्पॉट ETF वीडियो को जरूर देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। Investing dot com, Yahoo Finance, Fox News and Bloomberg के मुताबिक 2024 Bitcoin का साल है। हेज फंड गुरु Bill Ackman, SEC chairman Gary Gensler, Rich Dad and Poor Dad author Robert Kiyosaki और ब्लैक रॉक कंपनी के फाइनेंशियल एनालिस्ट के मुताबिक Bitcoin प्राइसेस में weekly, monthly and yearly bull run note किया जा सकेगा। 2010 से 2024 के दरमियान 0.28 डॉलर से 69,000 डॉलर का BTC का यह सफर बड़ी आबोताब से जारी है। हालिया 69,000 डॉलर के हाई लेवल के बाद पैनिक में शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर ने 2.4 ट्रिलियन डॉलर मार्केट से विड्रॉ किए और मार्केट को एक हाई रिट्रेसमेंट लेवल देखने को मिला। Crypto analysis firm Swiss Block के मुताबिक Bitcoin की वी शेप रिकवरी जारी है और आने वाले दिनों में bitcoin प्राइसेस 76,000 लेवल को अबूर कर सकती हैं। ट्रेडिंग व्यू के मुताबिक bitcoin prices has not topped its all time high due to adjusted inflation. Bitcoin ETF Frenzy के मुताबिक ब्लैक रॉक कंपनी ने एक दिन के दौरान अपने प्रीवियस रिकॉर्ड 612 मिलियन डॉलर को ब्रेक करते हुए 788 मिलियन डॉलर को अचीव किया और फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स के मुताबिक आने वाले दिनों में BTC प्राइस सत्तर हजार डॉलर के लेवल को अचीव करके एक लाख डॉलर लेवल को अचीव करने की तरफ गामजन हो जाएगी। 79,000 हाई टाइम मैजिकल फिगर को अचीव करने के लिए BTC प्राइसेस को 71,000, 74,000 लेवल को अबूर करना होगा और इन लेवल को अचीव करने के लिए BTC प्राइसेस को 54,000 स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की जरूरत होगी। मंथली चार्ट के मुताबिक BTC प्राइसेस ओवरबाट जोन में दाखिल हो चुकी हैं और आने वाले दिनों में BTC की प्राइसेस में हाईली वॉलेटिलिटी ऑब्जर्व की जा सकेगी। फाइव कैंडल मूविंग एवरेज के मुताबिक BTC की कीमत 57,000 डॉलर नोट की जा सकती है। As a financial individual investor highly volatile and price fluctuation की वजह से आपको बड़ी एहतियात से काम लेना होगा ताकि आप बड़े नुकसान से बच सकें। Bitcoin में ट्रेड अपने मेंटोर की हदायत और अपने मनी मैनेजमेंट के प्लान के अकॉर्डिंगली कीजिए ताकि आप बड़े नुकसान से बच सकें। Bitcoin के टेक्निकल फिजिबल एरिया को जानने के लिए Forexustaad.com की तरफ चलते हैं।
Welcome back my dear friend. ये BTC halving का काउंटडाउन चल रहा है, 39 डेज 13 घंटे और कुछ, अ, मिनट बाकी हैं। जब ये वीडियो बनाऊंगा तो 39, अ, डेज ही होंगे, लेकिन, अ, आवर्स कुछ कम हो जाएंगे जब ये वीडियो आप तक पहुंचेगी। अगर मैं BTC के चार्ट के ऊपर चला जाऊं तो ये BTC का मंथली चार्ट है। BTC का पहला हाई अप्रैल 2021 में देखा गया, मैं इन these days की बात कर रहा हूँ। फिर उसके बाद नवंबर 2021 में इसका दूसरा हाई लगा जो कि 69,000 डॉलर था। अब जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ यानी कि 9 मार्च 2024 को इसका एक और हाई यानी कि सत्तर हज़ार डॉलर, सत्तर हज़ार दो सौ डॉलर का इस टाइम एक BTC हो चुका है। लेकिन अगर हिस्ट्री में हम थोड़ा सा पीछे चलेंगे तो BTC का आगाज़ होता है बैक टू दिसंबर 2014। यस माय डियर फ्रेंड, आपके पैदा होने के बाद ही BTC लॉन्च हुआ है। <laughs> ये बात याद रखने की है। उसके बाद, अ, BTC सात सौ, आठ सौ, चार सौ डॉलर का बहुत अरसा रहा। इवन 2016-17 तक हम BTC के अंदर हज़ार डॉलर भी कभी इसने क्रॉस नहीं किया और कभी उम्मीद भी नहीं थी कि BTC हज़ार डॉलर क्रॉस करेगा या इतना महंगा हो जाएगा, कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। एनी हो, BTC का फर्स्ट टाइम हाई मेरी होश में दिसंबर 2017 में लगा, जब हमने इसका अरूज आते हुए देखा और दिसंबर 2017 को इसकी प्राइस उन्नीस हज़ार और छः सात सौ डॉलर हुई और दुनिया की चीखें निकल गई और दुनिया को समझ आ गई कि ये BTC भी कोई चीज़ है और पूरी दुनिया के कान खड़े हो गए कि यार पूरी दुनिया ने पता चला यार ये भी कोई चीज़ है। और फिर तब लोगों ने इसको सीरियस लेना शुरू किया। उससे पहले तो कभी भी BTC को सीरियस लिया ही नहीं गया। आपने एक वीडियो देखी होगी हमारी इससे पहले नेचुरल गैस के फोर ईयर एनालिसिस, यानी कि नेचुरल गैस का फोर ईयर का साइकिल होता है। इसी तरीके से BTC का भी फोर ईयर का साइकिल होता है। BTC में हर साल चार साल बाद एक बुल रन आता है और चार साल के एंड में BTC एक तबाही मचा देता है, BTC अपने अरूज पे चला जाता है। तो ये उसी लेवल का ही एक आगाज़ था, यानी कि जब BTC का आगाज़ हुआ 2014-15 में, उसके ठीक चार साल बाद 2017, दो हज़ार दिसंबर 2017 में, यानी कि एंड पे 2017 के BTC के अंदर एक हाई लगा। उसके ठीक चार साल बाद 2021 में BTC का दोबारा से हाई लगा। और ये कहाँ, आप ये खुद सोच लें, कहाँ उन्नीस हज़ार डॉलर और कहाँ उसका बाद direct jump sixty nine thousand USD dollar. और अब जहां पे हम बैठे हुए हैं, यानी कि अगला हाई लगा 21 में, 2021 में, और अब जब हम 2024 में बैठे हैं, 21, 22, 23, 24। यस माय डियर फ्रेंड, अब अगेन BTC का एक बुल ट्रेंड का आगाज हो चुका है और BTC अब जब चौथे साल में दाखिल होगा तो आप खुद इसको कर लें कि पहला जो 21 से 70 तक मार्केट गई तो ये कितने गुना का फर्क आया। प्रोफेसर इरफान फानी साहब ने आपको बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया। अब अगर उसी हिसाब से देखें तो BTC की जो नई प्राइसेस हैं वो एक लाख तीस हज़ार और एक लाख पचास हज़ार के करीब करीब होने वाली हैं। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब तो मार्केट ने सत्तर हज़ार डॉलर का हाई लगा लिया है। ये देखें सत्तर हज़ार दो सौ का अभी कल ही नया हाई लगा है और अब उम्मीद ये की जा रही है कि मार्केट इसको भी ब्रेक करेगी और मज़ीद ऊपर जाएगी। अब हमें कैसे पता चलेगा कि BTC के अंदर जो नया हाई लगने वाला है वो कितना है? एज अ टेक्निकल एनालिसिस अगर हम देखें तो उसका भी बड़ा तरीका सिंपल सा है, मैं आपको गाइड कर देता हूँ। अभी एक इंडिकेटर है फिबोनाची के नाम से, जो टेक्निकल एनालिसिस में हम यूज़ करते हैं, वो दुनिया का नंबर वन इंडिकेटर है। आ, इस इंडिकेटर को आज के हम हाई यानी कि सत्तर हज़ार दो सौ से पकड़ते हैं और इसको नीचे लेके आते हैं इसके लो तक, यानी कि चार साल के अगर साइकिल की अगर बात करें, अगर चार साल के साइकिल की अगर मैं बात नहीं करता तो प्रीवियस लो के ऊपर भी इसको लेके आता हूँ जो कि नवंबर 2022 में लगा था, तब भी और आपको दिखा देता हूँ और उसके बगैर भी मैं आपको दोनों तरीकों से रिजल्ट दिखा देता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा जो अगर मैं आ, 2022 वाला आ, लो देखूं तो उसके मुताबिक अब BTC का जो नया हाई है वो एक लाख तीन हज़ार रुपये का पहला स्टॉप बनता है, फर्स्ट स्टॉप। जी हाँ माय डियर फ्रेंड, एक लाख तीन हज़ार। और अगर मैं BTC का दूसरा स्टॉप देखूं तो one lakh fifty eight thousand prices बनती हैं। चलें इसको ऑल टाइम लो पे कन्वर्ट करते हैं अब, तो हमारा फिबोनाची लेवल क्या कहता है। तो जहां से ये BTC का आगाज़ हुआ था, यानी कि 500 डॉलर या 400 डॉलर के ऊपर, मैं वहां पे ले आया हूं इसको। और अब देखते हैं कि BTC का अगला हाई की प्राइस क्या होगी। तो उसके मुताबिक एक लाख तेरह हज़ार BTC की नेक्स्ट जो जंप है या नेक्स्ट हाई है उसकी प्राइस एक लाख तेरह हज़ार होनी चाहिए। और उसके बाद जो अगला स्टॉप है वो इस इसके मुताबिक फिबोनाची के इस टूल के मुताबिक वो एक लाख अस्सी हज़ार डॉलर के करीब करीब होगा। जी हाँ माय डियर फ्रेंड, आपने बिल्कुल सही सुना। BTC का अगला स्टॉप हमें एक लाख अस्सी हज़ार डॉलर और अगले चार साल की अगर मैं बात करूं तो two lakh fifty two thousand के अंदर अंदर हमें BTC नज़र आ रहा है। यानी कि इसके अंदर इतना पोटेंशियल मौजूद है कि एक BTC ढाई लाख डॉलर का हो जाएगा। यानी कि अगर किसी बंदे ने, जब BTC थोड़े दिन पहले ही दो तीन महीने पहले तीस हज़ार डॉलर पे था, अगर किसी ने तीस हज़ार डॉलर का एक BTC खरीद लिया तो वही एक BTC ढाई लाख डॉलर का हो जाएगा। यानी कि अगर मैं पाकिस्तानी रुपीस की बात करूं तो एक ऐसी प्रोडक्ट जो प्रोडक्ट आपने ली थी नब्बे लाख रुपए में महज, और ये मैं दूर की बात नहीं कर रहा, अभी दिखाता हूं मैं आपको। मैं सिर्फ आपको कह रहा हूं कि दिसंबर 2023 या जनवरी 2023, जनवरी 2024 की बात कर रहा हूं, यानी कि ठीक दो महीने पहले की बात करूं तो एक bitcoin की कीमत पैंतीस हज़ार डॉलर थी। ये आपके सामने चल रही है। दिसंबर में ये पैंतीस हज़ार से भी नीचे था, यानी कि लगभग ये सैंतीस हज़ार डॉलर का था, और जनवरी में इसका जो लो था वो अठतीस हज़ार डॉलर का था। यानी कि एक ऐसा प्रोडक्ट, एक ऐसा प्रोडक्ट जो जनवरी 2024 के आगाज़ में आप खरीदते हैं एक करोड़ चौदह लाख रुपए का, और अगर ये BTC अपना पहला बेंचमार्क ही लगा देती है, यानी कि एक लाख तेरह हज़ार डॉलर, तो वही आपकी अमाउंट सीधी सीधी साढ़े तीन करोड़ रुपया बन जाती है। और अगर मैं इसकी हाई की बात करूं तो फिर तो गिनो ही मत, जो कि ढाई लाख डॉलर है। यस माय डियर फ्रेंड, साढ़े सात करोड़, आपने बिल्कुल सही सुना कि आपका वही एक करोड़ साढ़े सात करोड़ में कन्वर्ट हो जाता है महज चंद महीनों में। और BTC का जो Halving आ रहा है अप्रैल में, अगर आपने जनवरी 2024 में BTC खरीदा था तो अप्रैल 2024 में उसकी वैल्यू एक लाख डॉलर से ऊपर की ही है। कम अज़ कम एक लाख डॉलर से लेकर डेढ़ लाख डॉलर के दरमियान दरमियान इसकी प्राइसेस के टच करने के चांसेस हैं। So my dear friend, BTC के अंदर अभी पोटेंशियल मौजूद है और अभी आपको प्रोफेसर इरफान फानी साहब ने सारी इसकी डिटेल्स बताई हैं। आई होप वो आपको समझ आई होंगी। अच्छा, अब हम मेन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि क्या अब हमें BTC में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। इस सवाल का जवाब इतना सादा नहीं है, ये हर इंसान के ऊपर डिपेंड करता है। उसकी फाइनेंशियल कंडीशन को देखना पड़ेगा, उसकी मेंटल कंडीशन को देखना पड़ेगा और उसकी हेल्थ की कंडीशन को देखना पड़ेगा। उसके बाद ये फैसला किया जा सकता है। उसके हालात और वाक़यात और उसकी माली कंडीशन क्या है उसके मुताबिक फ़ैसला किया जाएगा कि क्या उसको Bitcoin में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, क्या उसके पास जो अमाउंट है क्या वो सफिशेंट है BTC के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए या नहीं। हमारे इसी चैनल ForexUstaad.com के ऊपर हमने एक अथीरियम को, अथीरियम भी BTC के साथ ही एक लेजेंड कॉइन है, हमने एक अथीरियम को अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह चौदह सौ डॉलर से बाय करवाया था, जबकि एक Bitcoin को हमारे चैनल ForexUstaad.com ने आपके सामने ही चल रही है प्राइस बीस हज़ार डॉलर से बाय करवाया था। अगर यही आपने यही हमारे चैनल को फॉलो किया होता 2023 में, तो आज भी, आज आप भी BTC को सिर्फ महज बीस हज़ार डॉलर में बाय करने में कामयाब हुए होते। और अगर बीस हज़ार डॉलर से आपने बाय कर लिया था तो खुद सोच लें अभी तक आपकी अमाउंट तीन गुना बढ़ चुकी होनी थी, यानी कि साठ हज़ार डॉलर नहीं सत्तर हज़ार डॉलर पे इस टाइम BTC है। तो अगर आपने एक प्रोडक्ट बीस हज़ार की ली होती तो अभी आपकी वो प्रोडक्ट सत्तर हज़ार डॉलर की हो रही हो, हो गई होती। इसी तरीके से जो मैंने अथीरियम बाय किया ये लाइव स्ट्रीम पे मैंने बाय किया है और सारी दुनिया के सामने बाय किया है BTC भी और अथीरियम भी। और मैंने एक अथीरियम को चौदह सौ डॉलर से भी बाय किया हुआ है, मैंने एक अथीरियम को महज पंद्रह सौ डॉलर में और सोलह सौ डॉलर में भी बाय किया हुआ है, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अपने दो तीन गुना से भी ज़्यादा बढ़ चुके हैं और अभी मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आप देख रहे हैं मेरे टारगेट्स बहुत लंबे हैं अभी। जो एक प्रोडक्ट मैंने पंद्रह सौ डॉलर की ली थी, अभी मैं उसका जो प्रॉफिट टारगेट कर रहा हूँ, पहला बेंचमार्क मैंने पाँच हज़ार डॉलर सेट किया हुआ है और दूसरा बेंचमार्क मैंने तकरीबन नौ दस हज़ार डॉलर के करीब करीब रखा हुआ है। उसकी वजह क्या है, अथीरियम का भी ETF आ रहा है, जिस तरह पिछले दिनों जनवरी के अंदर आपको नज़र आया था दिसंबर के अंदर Bitcoin का ETF, इसी तरीके से अब इथीरियम का भी ETF आ रहा है और जब ये अप्रूव हो जाएगा तो अथीरियम की प्राइसेस फ्री फॉल मूव करेंगी और बहुत ज़्यादा मूव करेंगी। उसके बाद अथीरियम के Halving वगैरह और बाकी सारी चीज़ें। My dear friend, अब इस लॉजिक को समझते हैं कि BTC की प्राइसेस इतनी अपसाइड पे क्यों जा रही हैं और क्या आने वाले दिनों में इतनी अपसाइड पे क्यों जा सकती हैं। उसके पीछे बड़ा सिंपल सा लॉजिक है जो प्रोफेसर इरफान फानी साहब ने अभी आपको डिटेल में बताया कि इसकी माइनिंग दिन ब दिन कट हो रही है, इसकी सप्लाई पे कट लग रही है। जब किसी भी प्रोडक्ट की, आपको पता ही है कि जनरल रूल है सप्लाई एंड डिमांड की, जब भी किसी प्रोडक्ट की सप्लाई पे कट लगेगा तो उसकी डिमांड में इजाफा होगा, डिमांड पूरी नहीं होगी तो रेट में इजाफा होगा।
Anyhow my dear friend, ये आपका फाइनेंशियल डिसीजन आपको खुद ही लेना है और आपका फाइनेंशियल कंसल्टेंट आपको हेल्प आउट करेगा इस डिसीजन को लेने में कि आपको BTC कितना ख़रीदना है, कहाँ से ख़रीदना है और कब ख़रीदना है, किस प्राइस से ख़रीदना है और क्या आपको BTC में इन्वेस्ट करना भी चाहिए या नहीं। अगर मैं आपको अपने ही बताऊं तो BTC के अंदर अब इन्वेस्टमेंट का टाइम नहीं है और अगर आपके पास अभी पैसे हैं तो आप नीचे ऑर्डर रख के बैठ सकते हैं, पेंडिंग ऑर्डर। वो कब क्यों कैसे, वो अगर आप हमारी कंसल्टेंसी लेंगे तो इंशाल्लाह मैं अभी आपका पोर्टफोलियो डिज़ाइन कर सकता हूँ। बेटर ये है कि आप अपने professional certified educated professional consultant से राब्ता करें, ठीक है, तो वो आपको गाइड करे। अदरवाइज़ हमारी सर्विसेज भी अवेलेबल है। Anyhow let's back to the point. BTC की प्राइसेस कितना गिर सकती हैं और कहां से हमें बाय करना चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं दोबारा मंथली चार्ट पे आ जाता हूं और मंथली चार्ट में इसके जो लो इसका लगा था 2023 में, जनवरी 2023 से दो साल के लिए लेता हूँ हाई और लो। और अगर मैं इसकी बात करूं तो अभी इसका जो रिट्रेसमेंट, फर्स्ट रिट्रेसमेंट मुझे नज़र आ रहा है वो 57,000 है और जो सेकंड रिट्रेसमेंट है इसका वो फोर्टी फाइव थाउजेंड और थर्ड forty two, forty three thousand, यानी कि चालीस हज़ार पे भी एक BTC दोबारा डिप लगा सकता है। आजकल BTC डेली इसकी बेसिस पे हज़ारों डॉलर की मूवमेंट दे रहा है, जिसका मतलब ये है कि अभी अगर BTC में स्कैल्पिंग भी की जाए तो डेली हज़ारों डॉलर का प्रॉफिट कमाया जा सकता है। कब, क्यों, कैसे, ये इंशाल्लाह आपको हमारी आने वाले दिनों में ट्रेनिंग्स के अंदर पता चलेगा। आज की वीडियो ऐसी नहीं है कि जिसके अंदर मैं इंट्राडे सिग्नल दूं आपको। आज की वीडियो हिस्ट्री के ऊपर है और आज की वीडियो आपको BTC की अहमियत के ऊपर अंदाज़ा दिलाने के लिए थी, हिस्ट्री बताने के लिए और नेक्स्ट हाई बताने के लिए थी। इंट्राडे वीडियो के लिए आप हमारा चैनल स्विच कर सकते हैं। दोबारा से मैं वीडियोस बनाता रहूँगा। इंट्राडे सेटअप वो लाइव स्ट्रीम में भी मैं बताता रहता हूँ। डेली मैं मंडे से फ्राइडे तक लाइव स्ट्रीम करता हूँ, शाम पाँच बजे से लेकर रात दस बजे तक। तो my dear friend, live live stream में देख के आप लर्न कर सकते हैं। और इसी तरह से हमारा एक कोर्स भी आ रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट, यानी कि ट्रेड विद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट। इस कोर्स को भी, कोर्स को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं क्रिप्टो करेंसीज को लर्न करने के लिए, क्रिप्टो करेंसीज के मजीद ऊपर मजीद ट्रेडिंग की हेल्प लेने के लिए कि आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से कैसे ट्रेड कर सकते हैं BTC के अंदर और क्रिप्टो के अंदर और एथीरियम के अंदर, और किस तरीके से आपको चैट जीपीटी हेल्प करता है BTC के अंदर और एथीरियम के अंदर और आल्ट कॉइन के अंदर ट्रेडिंग करने में और प्रॉफिट बनाने में और लॉसेस से बचाने के लिए। तो ये कोर्स मेरा, जिसकी प्राइसेस वैसे तो हज़ारों डॉलर है, लेकिन मैंने एक सौ डॉलर रखी थी रमज़ान के लिए, लेकिन आपको रमज़ान की बरकत की वजह से ये सिर्फ दस डॉलर में ऑफर किया जा रहा है। तो अभी इस कोर्स को हासिल करने के लिए हमारी टीम से राब्ता करें और अपनी दुआ में याद रखें। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।